Hello everyone, it's C K with another video. और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे dnasequencing method के बारे में। इस वीडियो में हम जानेंगे कि dnasequencing होता क्या है, इसके कौन-कौन से मेथड्स होते हैं, सीक्वेंसिंग का मैकेनिज्म क्या होता है, कौन-कौन से स्टेप्स होते हैं और इसका प्रोसेस कैसे होता है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नए अपलोड होने वाले वीडियोस की जानकारी आपको मिलती रहे। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि dnasequencing होता क्या है। dnasequencing वह प्रोसेस होता है जिसमें किसी डीएनए के एक टुकड़े में मौजूद न्यूक्लियोटाइड के सीक्वेंस को निर्धारित किया जाता है या उसकी पहचान की जाती है। अगर इसे सिंपल लैंग्वेज में समझें तो डीएनए में न्यूक्लियोटाइड्स के अरेंजमेंट को जानने के लिए कि न्यूक्लियोटाइड्स किस सीक्वेंस में अरेंज हैं, न्यूक्लियोटाइड्स का मतलब adenine, thymine, guanine and cytosine, ये किस तरह से किसी स्पेसिफिक डीएनए सेगमेंट में अरेंज हैं, ये जानने के लिए dnasequencing method का उपयोग किया जाता है। आफ्टर दैट हम बात कर लेते हैं dnasequencing मेथड्स के बारे में। तो dnasequencing के मेनली फोर मेथड्स होते हैं जिन्हें परफॉर्म किया जाता है। इनमें से फर्स्ट है dideoxy chain termination method, जिसे Sanger sequencing method भी कहते हैं। सेकेंड है केमिकल डिग्रेडेशन मेथड, जिसे मैक्सम गिलबर्ट sequencing method भी कहते हैं। थर्ड है pyro sequencing method and fourth है नेक्स्ट जनरेशन sequencing method. तो ये सारे सीक्वेंसिंग मेथड्स किस तरह से परफॉर्म किए जाते हैं, एक एक करके हम अपने अपकमिंग वीडियोस में पूरा करेंगे। लेकिन आज हमारा फोकस रहेगा Sanger sequencing method पर, और इसे चेन टर्मिनेशन मेथड क्यों कहते हैं उसे भी आज इस वीडियो में अंडरस्टैंड करेंगे। तो सपोज कि हम डीएनए के किसी स्पेसिफिक फ्रेगमेंट में इंटरेस्टेड हैं और हम जानना चाहते हैं कि उस फ्रेगमेंट में न्यूक्लियोटाइड किस तरह से अरेंज हैं। तो सबसे पहले हम उस डीएनए के फ्रेगमेंट को आइसोलेट करते हैं। आइसोलेट इसलिए कि हम पूरे डीएनए के nucleotide sequence का पता एक साथ नहीं लगा सकते, इसलिए हम किसी एक स्पेसिफिक फ्रेगमेंट को सेलेक्ट करते हैं और उसे आइसोलेट कर लेते हैं। अगर डीएनए बहुत लंबा है तो पहले हम उसे फ्रेगमेंट्स में कन्वर्ट करते हैं, फिर इनमें से जिस फ्रेगमेंट में हम इंटरेस्टेड हैं उसे आइसोलेट कर लेते हैं। आइसोलेशन के बाद हमें एक डबल स्ट्रैंडेड डीएनए फ्रेगमेंट प्राप्त होता है। इसके बाद हमारा अगला स्टेप होता है इस डबल स्ट्रैंडेड डीएनए को सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए में कन्वर्ट करना। मतलब कि अगर हमारे पास कोई डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है तो जब हम उसे डीनेचर करते हैं तो हमें दो सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए प्राप्त होता है।
अब इन दोनों स्ट्रैंड में से किसी एक स्ट्रैंड को हम अपने एक्सपेरिमेंट के लिए उपयोग करते हैं और जिस स्ट्रैंड का उपयोग एक्सपेरिमेंट के लिए किया जाता है उसे टेम्पलेट स्ट्रैंड कहते हैं। तो इन दोनों स्ट्रैंड में से हम एक स्ट्रैंड को एज अ टेम्पलेट सेलेक्ट कर लेते हैं। देन इसको सेलेक्ट करने के बाद हम चार ट्यूब्स लेते हैं और इन चारों ही ट्यूब्स को हम अलग-अलग कैरेक्टराइज कर लेते हैं। जैसे पहले ट्यूब को हमने कैरेक्टराइज किया डी डी ए टी पी से, दूसरे ट्यूब को डी डी जी टी पी से, तीसरे को डी डी सी टी पी से और चौथे को डी डी टी टी पी से। और इन चारों ही ट्यूब्स में हम टेम्पलेट स्ट्रैंड को इक्वल अमाउंट में डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं। मतलब इन चारों ट्यूब्स में हम अपने सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए को इक्वली ऐड कर लेते हैं। डीएनए को ऐड करने के अलावा इन चारों ही ट्यूब्स में हम डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम को ऐड करते हैं। डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम के अलावा इनमें डीएनटीपी को भी ऐड करते हैं। डीएनटीपी मतलब normal adenine, thymine, guanine and cytosine. और इसके अलावा हम टेम्पलेट के स्पेसिफिक प्राइमर को भी चारों ट्यूब्स में ऐड कर लेते हैं। अब यहाँ पर यह सवाल उठता है कि टेम्पलेट की सीक्वेंस तो अननोन है, तो फिर हम प्राइमर को ऐड कैसे करते हैं? प्राइमर एक प्रकार का शॉर्ट ओलिगोन्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस होता है जो टेम्पलेट के स्पेसिफिक कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस का काम करता है। तो जब हमें टेम्पलेट का सीक्वेंस मालूम ही नहीं है तो प्राइमर कैसे ऐड करें? इसके लिए एक कॉन्सेप्ट होता है जिसमें हम जिस टेम्पलेट का सीक्वेंस करना चाहते हैं उस टेम्पलेट स्ट्रैंड को पहले क्लोन करते हैं। क्लोन करने के लिए हम एक वेक्टर सेलेक्ट करते हैं, फिर वेक्टर और टेम्पलेट स्ट्रैंड को लाइगेट कराते हैं। वेक्टर की सीक्वेंस नोन होती है, तो जहाँ पर हमने वेक्टर को लाइगेट किया वहाँ की सीक्वेंस हमें नोन होती है और इस वेक्टर के स्पेसिफिक ही हम प्राइमर को ऐड करते हैं। तो इन चारों ही ट्यूब्स में template strand, DNA polymerase enzyme, normal DNTPs और रेडियो लेबल प्राइमर प्रेजेंट है। ये सभी इंग्रेडिएंट्स इन चारों ट्यूब्स में कॉमन है। एक इंग्रेडिएंट ऐसा होता है जो इन चारों ट्यूब्स में अलग-अलग होता है। जैसे पहले वाले ट्यूब में हमने ऐड किया डी डी ए टी पी को, दूसरे वाले ट्यूब में डी डी जी टी पी को, तीसरे वाले ट्यूब में डी डी सी टी पी को और चौथे वाले ट्यूब में डी डी टी टी पी को। तो इन चारों ही ट्यूब्स में D D A T P, D D G T P, D D C T P और डी डी टी टी पी अलग-अलग प्रेजेंट है। अब ये डी डी ए टी पी या डी डी जी टी पी क्या होता है? तो जैसे कोई डीएनए सीक्वेंस है और इसमें जो न्यूक्लियोटाइड है, तो इसमें पहले एक न्यूक्लियोटाइड ऐड हुआ, उसके बाद दूसरा न्यूक्लियोटाइड ऐड हुआ, फिर तीसरा, फिर चौथा, फिर पांचवा, ऐसे करके सभी न्यूक्लियोटाइड्स ऐड होते गए। तो ये जो न्यूक्लियोटाइड्स का इलोंगेशन होता है, अगर इसे मॉलिक्यूलर लेवल पर अंडरस्टैंड करें तो यहाँ पर ये एक न्यूक्लियोटाइड है जिसे हम डीएनटीपी कहते हैं। डीएनटीपी का मतलब है डी मतलब डीऑक्सी, एन मतलब यहाँ पर कुछ भी हो सकता है जैसे कि एडेनिन, थायमिन, ग्वानिन या फिर साइटोसिन। तो एन का मतलब होता है नाइट्रोजिनस बेस, टी मतलब ट्राई और पी का मतलब होता है फॉस्फेट। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि तीन फॉस्फेट ग्रुप होते हैं, शुगर रिंग होती है और साथ ही बेस मौजूद होता है।
इसे हम बोलते हैं D N T P. D का मतलब है डी ऑक्सी। तो डी ऑक्सी क्यों बोला जाता है इसको, इसे समझने के लिए हम इसके शुगर रिंग पर फोकस करते हैं। तो शुगर रिंग में ये फर्स्ट कार्बन है, ये सेकेंड कार्बन, ये थर्ड कार्बन, ये फोर्थ कार्बन और यहाँ पर ये फिफ्थ कार्बन होता है। अगर हम इसके सेकेंड कार्बन पर देखें तो सेकेंड कार्बन पर एक एच ग्रुप अटैच है और इसके थर्ड कार्बन पर यहाँ ओ एच ग्रुप अटैच होता है। तो यहाँ थर्ड कार्बन पर ओ एच ग्रुप है और सेकेंड कार्बन पर एच है, मतलब सेकेंड कार्बन पर ओ एच नहीं है, सिर्फ एच है, ओ नहीं है। इसलिए डी, डी मतलब एब्सेंट, ऑक्सी मतलब ऑक्सीजन। तो शुगर रिंग के सेकेंड प्राइम कार्बन पर ऑक्सीजन एब्सेंट होता है, इसलिए इसे डी ऑक्सी राइबोस शुगर बोला जाता है। डी ऑक्सी राइबोस शुगर डीएनए में पाया जाता है। तो यानी डीएनए में जो नॉर्मल डीएनटीपीस होते हैं उनमें थ्री प्राइम कार्बन पर ओ एच ग्रुप पाया जाता है और इनको डी ऑक्सी इसलिए बोला जाता है क्योंकि इनके सेकेंड प्राइम कार्बन पर ऑक्सीजन नहीं पाया जाता। ये तो हो गया डी एन टी पी का। और अब बात करते हैं डी डी एन टी पी के बारे में। डी डी मतलब डाई डी ऑक्सी। डाई डी ऑक्सी मतलब यहाँ पहले शुगर रिंग के सेकेंड प्राइम कार्बन पर ऑक्सीजन नहीं था, लेकिन अब थ्री प्राइम कार्बन पर भी ऑक्सीजन नहीं है। तो डाई मतलब दो, डी ऑक्सी मतलब अब दो जगह से ऑक्सीजन एब्सेंट है। सेकेंड प्राइम कार्बन पर भी ऑक्सीजन नहीं है और थर्ड प्राइम कार्बन पर भी ऑक्सीजन अब नहीं है, तो ये डाई डी ऑक्सी हो गया। अगर ये डाई डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड किसी डीएनए चेन में अटैच होता है तो उस चेन का टर्मिनेशन हो जाएगा और चेन इलोंगेट नहीं हो पाएगा। मतलब ये न्यूक्लियोटाइड अगर किसी चेन में ऐड होता है तो डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम उस चेन को आगे बढ़ा ही नहीं पाएगा, क्योंकि इस न्यूक्लियोटाइड के थ्री प्राइम कार्बन पर ओ एच ग्रुप नहीं है। आई होप कि आप इस पॉइंट को समझ गए होंगे। इसके बाद हम देख लेते हैं कि ट्यूब्स में जो मिक्सचर हमने रन कराया है उस पर क्या रिएक्शन चल रहा है। तो एग्जाम्पल इस ट्यूब का ले लेते हैं जिसे डी डी टी टी पी से लेबल किया गया है। तो ये टेम्पलेट स्ट्रैंड का सीक्वेंस है और बाकी नॉर्मल इंग्रेडिएंट्स तो आपको पता ही है कि ट्यूब में क्या क्या है। तो सपोज कि इस टेम्पलेट के स्पेसिफिक यहाँ प्राइमर आकर अटैच हुआ और डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम इस टेम्पलेट को इलोंगेट करने लगता है। तो यहाँ जब सीक्वेंस का रिएक्शन इलोंगेट होगा, प्रोसेस रन हो रही होगी, तो यहाँ न्यूक्लियोटाइड का कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस आकर अटैच होगा। मतलब जो नया स्ट्रैंड बन रहा है वो यहाँ आकर अटैच करेगा। मतलब सी का कॉम्प्लीमेंट्री जी, टी का कॉम्प्लीमेंट्री ए, इस तरह से सभी कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस अटैच होगा। अब एक इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पर ध्यान दीजिए, अगर सीक्वेंस में डी एन टी पी ऐड हुआ तो चेन का इलोंगेशन होते रहेगा और अगर D D N T P add हुआ तो चेन वहीं पर टर्मिनेट हो जाएगा। मतलब जो ट्यूब हमने सेलेक्ट किया है जिसे डी डी टी टी पी से लेबल किया हुआ है, इसमें एडेनिन का कॉम्प्लीमेंट्री थाइमिन अटैच करेगा। अगर थाइमिन डी ऑक्सी टी टी पी के रूप में होगा तो चेन का इलोंगेशन होगा और यदि थाइमिन Dideoxy टीटीपी के रूप में होगा तो चेन का टर्मिनेशन हो जाएगा। तो सपोज कि इस चेन में डी डी एन टी पी आकर अटैच हुआ। यह ज़रूरी नहीं है कि चेन में डी डी एन टी पी ही ऐड हो, इसमें नॉर्मल डी एन टी पी भी ऐड हो सकता है। तो सपोज इस बार यहाँ ये D D N T P attach हुआ तो चेन टर्मिनेट हो जाएगा और हमें एक डीएनए फ्रेगमेंट मिल जाएगा। इसी तरह से हम बाकी ट्यूब्स के भी फ्रेगमेंट्स को कलेक्ट कर लेते हैं। सभी ट्यूब से मिले फ्रेगमेंट का साइज अलग-अलग होता है। इसके बाद हम सारे ट्यूब के फ्रेगमेंट्स को इंसर्ट कराते हैं जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में। इस वेल में ट्यूब वन का, इस वेल में ट्यूब टू का, इस वेल में ट्यूब थ्री का और इस वेल में ट्यूब फोर का। तो हमने सारे ट्यूब्स के सैंपल को अलग-अलग लोड कर लिया। इस इलेक्ट्रोफोरेसिस में एग्रोस जेल प्रेजेंट होता है। तो जब सारे फ्रेगमेंट्स इस एग्रोस जेल में रन करते हैं तो जो फ्रेगमेंट सबसे छोटा होता है वह सबसे फास्ट मूव करेगा और जो फ्रेगमेंट सबसे बड़ा रहेगा वह सबसे स्लो मूव करेगा। इस तरह से सारे फ्रेगमेंट्स अपने साइज के हिसाब से एग्रोस जेल में रन करते हैं। देन इसके बाद हम जेल को इंटरप्रेट करते हैं। इंटरप्रेट करने के लिए हम रीड आउट करते हैं बॉटम साइड से। तो बॉटम साइड में जो सबसे नीचे है वो है जीटीपी का बैंड। आप यहाँ देख सकते हैं जीटीपी का बैंड सबसे नीचे है, तो ये होगा जी। देन इसके ऊपर वाला बैंड है एटीपी, तो यहाँ पर आएगा ए। नेक्स्ट है सीटीपी का बैंड, तो यहाँ होगा सी। इसके ऊपर है टीटीपी का बैंड, तो अगला होगा टी। तो जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे न्यूक्लियोटाइड्स का सीक्वेंस अरेंज होते जाएगा। न्यूक्लियोटाइड्स का जो सीक्वेंस होता है वह फाइव प्राइम से थ्री प्राइम की ओर होता है। तो यहाँ से हमें ये सीक्वेंस पता चला five prime to three prime DNA sequence ये था G A C T G A A G C T. तो यानी इस सीक्वेंस से ऑटोमेटिकली जो टेम्पलेट हमने यूज़ किया उसका सीक्वेंस हमें पता चल जाएगा, क्योंकि दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री होंगे। तो जो टेम्पलेट हमने सेलेक्ट किया था उसका सीक्वेंस ये होगा और इस दूसरे स्ट्रैंड का सीक्वेंस हमें पता चला जेल से। तो अब इन दोनों को मिलाकर देख लेते हैं, G A C T G A A G C T, इस तरफ C T G A C T T C G A. तो यही हमारे टेम्पलेट स्ट्रैंड का सीक्वेंस है जो कि शुरू में हमें पता नहीं था, लेकिन जेल की मदद से हमें टेम्पलेट के कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस का पता चला जो अपोजिट स्ट्रैंड का था, और इसी की मदद से हमें टेम्पलेट स्ट्रैंड का सीक्वेंस भी पता चला। आई होप कि आपको यह टॉपिक समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और टॉपिक के साथ। Thank you so much.